तामिल नाडू में कुन्नूर के पास हुए हेलिकॉप्टर हाथसे में चीफ ओफ डिफेंस जेनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी समेथ 13 लोगों का निधन हो गया इस खबर के बहराते ही देश में मातम का महौल पैदा हो गया कई लोगों की आखों से बहे आसू तो कहीं लोगों के जजबाद सोशल मीडिया पर नज़र आए जेनरल बिपिन रावत सेना के तेज तरार ओफिसर्ज में से एक माने जाते थे उनके नाम और काम से चाइना और पाकिस्तान खौफ खाते थे जेनरल के निधिन की खबर दुनिया भर में आग की तरा फैलते ही पाकिस्तान की सेना के अधिकारियों के कुछ बयान सामने आए हैं आपको बता दे कि पाकिस्तान सेना ने अपने ओफिशल ट्विटर अकाउंट से टुईट करते हुए लिखा जेनरल नदीम रजा, जेनरल कमर जावेद पाजवा और चीफ आफ दे आर्मी स्टाफ भारत में हुए हेलिकॉप्टर क्रैश में सीडियेस जेनरल बिपिन रावत उनकी पत्नी और अन्य लोगों की दुर्भागयपून मौत पर अपनी समवेदनाई जाहिर करते हैं इसके अलावा पाकिस्तान के आमनागरिकों ने भी जेनरल बिपिन रावत की मौत पर दुख चताया ट्विटर के जरीए लोगों ने लिखा सीडियेस बिपिन रावत की मौत की खबर सुनकर सदमे में हूँ इस हाथसे में मारे गए लोगों के परीजनों के प्रती मेरी समवेदनाई तो वहीं इस भावना की तारीफ करते हुए कुछ लोगों ने कहा मानफता सबसे पहले आती है और पाकिस्तानी आर्मी ने प्रोफेशनलिजम दिखाया है हम नफरत में यकीन नहीं करते हैं आपको बता दे कि CDS रावत ने देश के लिए कई बड़े ओपरेशन्स में अपना योगदान दिया था उन्होंने पूर्व उत्तर में आतमवाद को कम करने में एक महत्वपूर्म भूमे का निभाई थी विरोरेपोर्ट करिंड़